Hello student, once again I am here with same chapter but new topic. I hope you all will be fine and enjoying your study at home. Now student, take out your book and open page number 13. तो बच्चों, आज हम लोग रोमन नंबर राइट करना सीखेंगे कि रोमन नंबर होते क्या हैं और ये लिखे कैसे जाते हैं। तो जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये ऊपर का नंबर कौन सा है, हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स है, और नीचे क्या है यहाँ पे रोमन न्यूमरल्स है। न्यूमरल मीन्स वही रोमन नंबर्स। क्लियर हुआ? तो चलिए अब देखते हैं हम लोग रोमन नंबर्स में टोटल कितने सिंबल होते हैं और इन्हें राइट करने का रूल क्या होता है। सो स्टूडेंट, टोटल जो रोमन नंबर होते हैं वो सेवन होते हैं और वो कौन-कौन से होते हैं आप यहाँ पे ये देख सकते हैं। टोटल सेवन रो, रोमन नंबर्स होते हैं I, V, X, L, C, D and M. I hope आप लोग देख पा रहे होंगे टोटल कितने रोमन नंबर हैं यहाँ पर, सेवन रोमन नंबर्स हैं। क्लियर हो गए सबको? और अब हम देखते हैं कि इन सारे रोमन नंबर्स की वैल्यू क्या-क्या होती हैं। जैसे कि आप लोग को पता है कि टोटल कितने रोमन नंबर होते हैं, सेवन। तो आप देख सकते हैं इन सारे रोमन नंबर की वैल्यू क्या है यहाँ पर अलग-अलग दी हुई हैं। जैसे आई जो होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, वन को, और वी फाइव को, एक्स टेन को, एल फिफ्टी को, सी हंड्रेड को, डी फाइव हंड्रेड और एम थाउजेंड को शो करता है। तो ये टोटल सेवन नंबर्स हैं और उनके नीचे क्या राइट है यहाँ पे, ये हिंदू अरेबिक नंबर्स राइट हैं कि ये सारे सिंबल किस नंबर को शो करते हैं। तो चलिए अब हम इनके रूल सीख लेते हैं कि रोमन नंबर को राइट करने के तरीके या रूल क्या होते हैं। तो रोमन नंबर को राइट करने का जो फर्स्ट रूल है वो क्या है, the seven symbols are used in different combination involving the addition and subtraction to form the numbers. Means numbers को फॉर्म करने के लिए हम लोग इन्हीं सेवन सिंबल्स का यूज़ करते हैं। फॉर एडिशन सब्सट्रैक्शन नंबर को फॉर्म करने के लिए हम किन का यूज़ करते हैं, बेसिक इन्हीं सेवन नंबर्स का यूज़ करते हैं। इसके अलावा हम कोई एक्स्ट्रा सिंबल यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट रूल है रूल नंबर सेकेंड। यहाँ पर क्या राइट है, a symbol, symbols I, X, C, M can be repeated a maximum of three times. Means जो एक्स, आई, सी और एम होते हैं हम इन्हें मैक्सिमम कितने टाइम रिपीट कर सकते हैं, मैक्सिमम हम इन्हें थ्री टाइम रिपीट कर सकते हैं। इससे ज़्यादा टाइम आप इन्हें रिपीट नहीं कर सकते हैं। और आप लोगों ने देखा भी होगा कहीं भी आपको ये एक्स थ्री टाइम से ज़्यादा रिपीट नहीं दिखेगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं आई को थ्री टाइम रिपीट किया गया। कभी आपने देखा है कि आई को हम इस तरह से फोर टाइम राइट कर देते हों?
कभी नहीं देखा होगा आपने। तो जो आई है उसे कितने टाइम मैक्सिमम रिपीट करेंगे? ओनली थ्री टाइम ही हम रिपीट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए नंबर क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। नेक्स्ट नंबर है एक्स। तो आपने इसको भी थ्री टाइम से ज़्यादा कभी भी रिपीटेड नहीं दे-, देखा होगा, क्योंकि ये थ्री टाइम से ज़्यादा रिपीट नहीं हो सकते हैं। सी भी रिपीट हमारा नहीं हो सकता थ्री टाइम से ज़्यादा, और एम को भी हम थ्री टाइम से ज़्यादा रिपीट नहीं कर सकते हैं। तो क्लियर हो गया कौन-कौन से सिंबल हैं जिन्हें हम थ्री टाइम से ज़्यादा रिपीट नहीं कर सकते। नेक्स्ट रूल देख लेते हैं। नेक्स्ट रूल है symbols V I L D can be used only once at any one instant. Means कि हम वी, एल और डी को सिर्फ और सिर्फ एक बार ही यूज़ कर सकते हैं, एक से ज़्यादा टाइम यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो आपने कभी भी इन्हें रिपीटेड, अ, देखा भी नहीं होगा, आपने कभी भी इस तरह के नंबर नहीं देखे होंगे जहाँ पर वी और बी लिखा हो, आपने कहीं नहीं देखा होगा। एग्जाम्पल भी देख लेते हैं हम इनके, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं एग्जाम्पल में दिख रहा है सबको। देखिए यहाँ पे, यहाँ पर आपको ये तो दिख जाएगा वी और आई मीन्स हो गया यहाँ पे सिक्स, वी से होता है फाइव और वन जोड़ दिया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा। लेकिन कहीं आपने ऐसे नंबर देखे हैं जहाँ पे वी और we to time right हो? नहीं देखे होंगे आपने, क्योंकि ये रिपीट नहीं होते हैं, इन्हें रिपीट करने का रूल नहीं होता है। ऐसे ही आप देख सकते हैं कि ना तो हम एल को रिपीट कर सकते हैं, ना ही डी और ना ही सी को तो हम रिपीट कर ही सकते हैं, ऊपर वाले रू-, अ, रूल में आपने पढ़ा था। तो टोटल कितने नंबर हैं जिन्हें हम रिपीट नहीं कर सकते हैं, तो वो टोटल नंबर्स कौन-कौन से हैं? वी एल डी जिन्हें हम रिपीट नहीं कर सकते हैं। और कौन-कौन से नंबर हैं जिन्हें हम रिपीट कर सकते हैं, तो वो नंबर कौन-कौन से होते हैं? ये फोर नंबर्स होते हैं जिन्हें हम मैक्सिमम थ्री टाइम रिपीट करते हैं। थ्री टाइम से ज़्यादा हम इन्हें भी रिपीट नहीं कर सकते हैं। क्लियर हो गया ना सारे बच्चों को, कौन से नंबर रिपीट कर सकते हैं और कौन से नंबर रिपीट नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट रूल है, हम एक, आई, एक्स और सी इन तीनों का यूज़ हम लोग एडिशन और सब्सट्रैक्शन दोनों के लिए करते हैं। जब हम इनके, अ, राइट साइड में क्या कर देते हैं, कोई स्मॉलर नंबर राइट कर देते हैं तो वो प्लस हो जाता है, और जब हम कोई भी स्मॉलर नंबर इनके लेफ्ट में, अ, राइट कर देते हैं तो वो क्या हो जाता है, सब्सट्रैक्ट हो जाता है। ठीक है, इस, अ, रूल को, इस रूल को थोड़ा एग्जांपल से समझ लेते हैं। जैसे क्या कहा गया था रूल में, जो एक्स होते हैं, आई होते हैं और सी, इनका यूज़ हम लोग एडिशन सब्सट्रैक्शन दोनों में करते हैं। जब भी किसी नंबर के राइट साइड में कोई छोटा नंबर लिख दिया जाता है, राइट साइड में छोटा नंबर लिख दिया जाएगा तो वो प्लस हो जाएगा। जैसे ये एक्स किसको शो करता है, टेन को शो करता है, और इसके बगल में क्या राइट कर दिया गया, राइट साइड में आई राइट कर दिया गया और आई किसे शो करता है? वन को शो करता है। तो इस तरह से हमारा नंबर क्या हो गया? इलेवन। तो यहाँ पे क्या हो जा रहा है? जुड़ जा रहा है, जुड़ जा रहा है ना यहाँ पे। जैसे यहाँ पर आपके एक्स के राइट साइड में आई लिखा गया, इसका मतलब टेन प्लस वन हो के नंबर ये इलेवन हो गया। लेकिन अगर इसी एक्स के हम लेफ्ट में, एक्स के लेफ्ट साइड में अगर हमने आई लगा दिया, इसका मतलब हुआ इससे वन माइनस कर दिया, तो टेन से वन माइनस कर दिया तो क्या बन जाएगा? नाइन बन जाएगा। क्लियर हो गया ना? अगर हम लोग एक्स आई सी ये जो नंबर्स हैं इनके राइट में कुछ भी लिखते हैं तो वो नंबर प्लस हो जाते हैं, और अगर इनके हम लेफ्ट में कुछ लिख देते हैं तो नंबर माइनस हो जाते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है सी, सी मीन्स क्या होता है? यहाँ पे आपको सी दिख रहा है, सी मीन्स होता है हंड्रेड, और सी के इधर राइट साइड में क्या लिखा हुआ है? एक्स, राइट में लिखा हुआ है, इसका मतलब प्लस होगा। तो हंड्रेड में एक्स प्लस हो गया, मीन्स हंड्रेड में टेन प्लस हुआ तो क्या बन गया? वन हंड्रेड टेन। लेकिन अगर इसी एक्स को आपने क्या किया, इसी एक्स को लेफ्ट साइड में लिख दिया जब आपने सी के, इसका मतलब ये माइनस हो गया। तो हंड्रेड से अगर आपने टेन माइनस कर लिया तो क्या बच जाएगा यहाँ पे? तो यहाँ पर बच जाता है नाइन्टी। क्लियर हुआ ना? अगर हम लोग लेफ्ट में किन किन नंबर्स के, एक्स, आई और सी, अगर इन तीनों नंबर्स के राइट में कोई नंबर लिखेंगे इसका मतलब, और राइट में लिखेंगे और वो छोटा भी होना चाहिए, अगर इनके राइट में कुछ भी लिख देंगे तो वो नंबर क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, और अगर इनके लेफ्ट में कुछ भी लिख देंगे तो वो क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। क्लियर हुआ? जैसे मैंने यहाँ पर एक और एग्जांपल लिया, यहाँ पर मैंने राइट कर दिया एक्स और यहाँ लिख दिया मैंने वी, तो इसका मतलब क्या हो जाता है? ये हो गया टेन और ये हो गया फाइव, तो ये क्या बन गया? फिफ्टीन। क्योंकि मैंने अभी आपको बताया है कि अगर हम लोग राइट में लिखेंगे तो वो क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। तो क्लियर हो गया ना सबको क्या करते हैं इसमें, नंबर्स को कैसे राइट करते हैं। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट रूल की तरफ मूव करते हैं। अब नेक्स्ट रूल क्या है? नेक्स्ट रूल है symbol I can be added to और subtracted from symbol V and X. इसका मतलब हो गया कि जो आई होता है, आई को हम सिर्फ किससे माइनस कर सकते हैं या किसमें प्लस कर सकते हैं, तो सिर्फ हम वी और एक्स में, आई को सिर्फ वी और एक्स में ही प्लस या माइनस कर सकते हैं। आया समझ में? क्या कह रहा है ये रूल? ये रूल कह रहा है कि आई को हम सिर्फ वी और एक्स में ही प्लस या माइनस कर सकते हैं, ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। मीन्स इसको हम सी, एल, डी इन सब में प्लस या माइनस नहीं कर सकते हैं। क्लियर हुआ? इसे, इसके ज़रा हम एग्जाम्पल भी देख लेते हैं इधर तो और क्लियर हो जाएगा। जैसे यहाँ पर क्या राइट है, यहाँ पर एग्जाम्पल में आप देख भी पा रहे हैं, आपने इस तरह से वी आई देखा होगा, लेकिन कभी भी आपने सी और आई नहीं देखा होगा, एल और आई नहीं देखा होगा। सिर्फ ये किसके साथ यूज़ होते हैं? आई किसके किसके साथ यूज़ होगा? आई सिर्फ वी और एक्स के साथ ही यूज़ होते हैं ऐड या सब्सट्रैक्ट करने के लिए। अगर इसी, इस आई को हम लोग राइट साइड में लिख देते हैं वी के, इसका मतलब ये इसमें प्लस हो गया, सिक्स बना दिया। अगर इसी आई को हम इसके वी के लेफ्ट में लिखते हैं, इसका मतलब ये इससे वन माइनस कर दे रहा है। सेम ये प्रोसेस करता है एक्स के साथ भी। अगर हम एक्स के राइट में लिख रहे हैं, इसका मतलब ये इसमें प्लस हो गया। और अगर हम इसी सेम नंबर को एक्स के लेफ्ट साइड में लिखते हैं, इसका मतलब वन माइनस हो जाता है। तो क्लियर हो गया ये वाला रूल। चलिए नेक्स्ट रूल की तरफ मूव करते हैं। अब नेक्स्ट रूल में क्या राइट है? Symbol X can be added to और subtracted from L and C only. Means X को हम लोग कहाँ माइनस या प्लस कर सकते हैं? सी, एल और सी में। एक्स को सिर्फ हम एल और सी में ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए, इधर एग्जाम्पल राइट भी है। जैसे आप देख सकते हैं एक्स एल एक्स, एल के राइट में एक्स जुड़ गया, इसका मतलब एल मीन्स होता है फिफ्टी और एक्स क्या है टेन, तो फिफ्टी प्लस टेन मिलकर सिक्सटी बन गया। और जब यही एक्स एल के लेफ्ट साइड में लिख दिया गया तो इसका मतलब हुआ कि टेन माइनस हो गया, ठीक है। और जब फिफ्टी से टेन माइनस किया तो क्या मिल गया हमें? फोर्टी मिल गया। क्लियर हुआ? ऐसे ही बिल्कुल सी के साथ भी, सी क्या होता है हंड्रेड, और अगर हंड्रेड के आपने राइट साइड में एक्स को लिखा, इसका मतलब हंड्रेड में टेन प्लस किया, और अगर इसी एक्स को इसके लेफ्ट में लिख दिया, इसका मतलब क्या हो गया, आपने हंड्रेड से टेन माइनस कर दिया। क्लियर हो गया आपको? चलिए अब नेक्स्ट रूल देखिए आप लोग। According to the next rule क्या है यहाँ पे? Symbol C can be added और subtracted from D and M. Means C को आप सिर्फ डी और एम से ही ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपका पहला रूल बताया गया था कि आप आई को सिर्फ वी और एक्स में ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं, एक्स को एल और सी में ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही आपको क्या रूल बताया गया है यहाँ पे, हम लोग सिर्फ डी और एम में सी को ही ऐड और सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं। मीन्स सी को ही हम सिर्फ डी और एम में ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं और किसी नंबर में इन सी को हम ऐड या सब्सट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। आप इसका इधर एग्जाम्पल भी देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल राइट है, यहाँ पे डी के राइट साइड में सी को राइट कर दिया गया। डी मीन्स होता है 500 और सी मीन्स होता है 100, तो 500 प्लस 100 कितना हो गया यहाँ पे 600। बिल्कुल ऐसे जब लेफ्ट में लिख दिया तो वो उतना माइनस हो गया। एम के भी अगर राइट में सी को मैंने लिखा तो वो प्लस हो गया और एम के लेफ्ट में सी को लिखा तो वो हंड्रेड माइनस हो गया। सी मीन्स होता है हंड्रेड और एम मीन्स क्या हो जाता है थाउजेंड। तो क्लियर स्टूडेंट, अब आपको सारे रूल सिखा दिए गए हैं रोमन नंबर को राइट करने के। अब आपको ये जो नंबर्स राइट हैं वन से लेकर फिफ्टी तक, इसको अपनी कॉपी में राइट करना है। ओके, क्या करेंगे, वन से लेकर फिफ्टी तक के इस नंबर को अपने कॉपी पर राइट करेंगे। ये आपको अप-, आपकी बुक में पेज नंबर फोर्टीन पर मिल जाएगा। ठीक है, कहाँ मिल जाएगा आप लोगों को? ये पेज नंबर फोर्टीन पर मिल जाएगा। सारे बच्चे बुक्स से देखकर इसे अपनी कॉपी में वन से लेकर फिफ्टी तक राइट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले क्या राइट करेंगे आप लोग? सबसे पहले आप राइट करेंगे इन, अ, रोमन नंबर्स को। इन सेवन रोमन नंबर्स को सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर राइट करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आप लोग वन से लेकर ये फिफ्टी तक के नंबर्स को अपनी कॉपी में राइट कर लेंगे अच्छी राइटिंग में। ठीक है, तो ये आज आपका होमवर्क हो गया है। आप।